मैं हूं प्रशांत सरीन और आप सभी का स्वागत है the Typewriter के इस लाइव सेगमेंट में। इस वक्त लाइव आने का मकसद बहुत बड़ा है, क्योंकि सूत्रों के हवाले से आ रही खबर ऐसी है जिसे सुनकर शायद एक पल के लिए आप सभी जम्मू कश्मीर वासियों को यकीन नहीं होगा, क्योंकि ये खबर ऐसी है जो कई लोगों की रातों की नींद उड़ा सकती है और कई लोगों की जो महत्वाकांक्षाएं हैं उन पर पानी फेर सकती है। खबर है कांग्रेस पार्टी के हवाले से, Jammu Kashmir Pradesh Congress Committee के हवाले से, जहां पर इस वक्त बड़ा क्लैश नजर आ रहा है कांग्रेस पार्टी के Working President श्री RamanBhalla जी की ओर से और कहीं ना कहीं Jammu Kashmir Pradesh Congress Committee के ही प्रेसिडेंट VikarRasool Wani की ओर से। इन दोनों के बीच में बड़ा विवाद देखने को मिल रहा है। कांग्रेस पार्टी के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर बड़ा चाउस देखने को मिल रहे हैं और कहीं ना कहीं मेजर क्लैशेस देखने को मिल रहे हैं RamanBhalla और VikarRasool Wani के बीच में, क्योंकि आज कांग्रेस पार्टी के अंदर कुछ अपॉइंटमेंट्स की गई थी और RamanBhalla जी ने और उन्हीं के साथ उन्हीं के सहयोगी योगेश साहनी जी भी इस आ, मौके पर मौजूद थे और कुछ अपॉइंटमेंट्स की गई थी। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये अपॉइंटमेंट्स किनकी थी और किन लोगों को नॉमिनेट किया गया था इस पूरे आ, उत्सव के दौरान। मैं आपको बता दूं कि Surendra Kumar nominated ward 2 president, Manish Kumar ward number 24 president, Gulshan Kumar ward number 12 president and Manmeet Singh secretary DCC Jammu urban. और आपको ये बता दें कि मनमीत सिंह को अपॉइंट किया गया है डीसीसी जम्मू अर्बन के तौर पर और इसी के बाद एक सर्कुलर जारी किया जाता है। मैं आपको ये बता दूं कि ये जो नाम हमने लिए हैं, ये अपॉइंटमेंट्स की गई थी, ये कराई गई थी RamanBhalla जी के हवाले से। उन्हीं के आज हेडक्वार्टर्स में, कांग्रेस पार्टी के मुख्यालय में जम्मू के अंदर, जिसके बाद कुछ वक्त पहले, कुछ घंटों पहले एक सर्कुलर जारी कर दिया जाता है। VikarRasool Wani जो कि कांग्रेस कमेटी के जम्मू प्रेसिडेंट है, इस सर्कुलर को मैं एक बार रीड करूंगा, इसमें क्या लिखा गया है और फिर आपको बताता हूं। This is for the information for all the concerned that any appointment adjustments made in the DCCs and BCCs, wards and subordinates committees without seeking approval from the chair. Chair का मतलब है यानी कि प्रेसिडेंट, यानी कि प्रमुख, और इसके अलावा deemed to be unauthorized since stand cancelled. Any such unauthorized actions in the future will be indisciplined. यानी कि दिन में VikarRasool वानी को ये मालूम नहीं था कि कुछ अपॉइंटमेंट्स की जा रही हैं RamanBhalla जी की ओर से। जब वो अपॉइंटमेंट्स कर दी जाती हैं तो शाम को एक सर्कुलर जारी किया जाता है VikarRasool वानी की ओर से, जिसमें वो ये लिखते हैं कि ये जो एक्शन था बहुत ही इनडिसिप्लिन था और मुझसे परमिशन नहीं ली गई थी, क्योंकि मैं प्रेसिडेंट हूं तो ये मेरा हक बनता था कि मुझसे एक बार पूछा जाए, विचार विमर्श किया जाए और उसके बाद कोई भी नॉमिनेशन प्रक्रिया शुरू की जाए या फिर कोई भी अपॉइंटमेंट की जाए। लेकिन ऐसा नहीं किया गया और जिसकी वजह से ये एक बड़ा इनडिसिप्लिन काम किया गया है और मैं इस सारी अपॉइंटमेंट्स को कैंसिल करता हूं, सिरे से खारिज करता हूं और फ्यूचर में यानी कि भविष्य में अगर कोई भी इस तरीके की हरकत की जाती है या बिना विचार विमर्श किए कोई भी तरीके की, अ, नॉमिनेशन की जाती है या फिर अपॉइंटमेंट की जाती है पार्टी के अंदर या फिर पार्टी के बाहर से पार्टी के अंदर, तो फिर इसे इनडिसिप्लिन करार दिया जाएगा और जो भी इसमें मौजूद होगा उस पर कड़ी कार्रवाई की जा सकती है। यानी कि आप देख सकते हैं साफ तौर पर कि किस तरीके का क्लैश VikarRasool वानी और RamanBhalla जी की बीच में यहां पर देखने को मिल रहा है। हालांकि लंबे वक्त से यह कहा जा रहा था कि RamanBhalla जी पार्टी से नाराज नजर आ रहे हैं, क्योंकि शायद उन्हें अब यह समझ आ गया है कि कांग्रेस पार्टी के अंदर उनकी अब वो जगह नहीं रही जो पहले हुआ करती थी। जम्मू कश्मीर के दिग्गज नेता हैं RamanBhalla, लेकिन पिछले कुछ समय से, खास तौर पर पिछले एक वर्ष के अंदर जो नाराजगी है वो कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। मीडिया के हवाले से भी मीडिया को बहुत ज्यादा एड्रेस नहीं करते हैं अब RamanBhalla, क्योंकि अपनी जो सोच है वो अलग कर चुके हैं कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी से। बार-बार ये सुर्खियां आती रही हैं और कहीं ना कहीं ये भी कहना सही रहेगा कि शायद कर्नाटका इलेक्शंस के बाद अब कांग्रेस पार्टी का जो गुरूर है और यहाँ सत्ता में आने का जो लुभाव है वो अब सर चढ़कर बोलने लगा है और आने वाले वक्त में अब ये किस ओर इन्हें ले जाता है वो देखना बहुत बेहद जरूरी हो जाता है। आखिर अपनी इस तौहीन का क्या अंजाम निकालेंगे और अपनी इस तौहीन को क्या इग्नोर करेंगे RamanBhalla या फिर आने वाले वक्त में पार्टी के खिलाफत करेंगे RamanBhalla? खैर ये तो देखते ही बनेगा। आप बने रहिए ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ। मैं हूं प्रशांत सरीन, the Typewriter.